द्रैबल भाईयों बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं तो लगबद 25 साल से जो समझ से आपकी लिंगरी पॉमने आगे बढ़ती थी आज उसका एक समझा मुद्ध तो इसमें सहकार देने के लिए तिकुरा के मुख्यमंदी, निजोरम के मुख्यमंदी, स्रीहमन पॉम्स्यों सर्मा नेडा के अध्यर और निपुरा सरकार के मुख्यमंदी, समर्थक पार्टी के सारे नहिता और उसे इसकर महराजात निपुरा का भी में बड़े रदय से बड़े मन से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आज इसको इक लोगदी कर पहुचा है। मिक्रो 1997 से जो नागा लेंग डर्मिजोरम के अंदर एथनिक टेंशन हुआ है। इन जुलाई 2018 में नरेंद्र मोदी सरकार ने त्रिपुरा सरकार मिजोरम सरकार और ग्रूप अंदियों के रीचने समझोता करा। पर एक पैकेज की गोश्रा थी जिसमें विश्थाफित सभी लोगों के साथ मिजोरम ने रखने की व्यवस्ता बना थी। परन्तु कई कारणों से कई सारे दों मिजोरम में जाना नहीं चाहते थे। तो 18-19 से लेकर आद तभी सिर्फ 328 परिवार ही विजोरम में जाकर बसे। स्री नरेंद्र मोदी जी के इनिसेटिव के कारण एक के बाद एक दिक्तर पुद्व की सारी समस्याओं का समाधान प्रजान मंत्री के नित्रूत में जीस प्रकार से हो रहा है। इसमें भी उनके ही इनिसेटिव से इत नए सिरे से वार्ता नए सिरे से नकुसिसल्स सादू है। और उसमें अंत में समाधान ये हुआ है। ये सारे जो भूर यान परिवार हैं जो आज लगबग 30,000 के आसपास होते हैं। वो सभी को प्रिपूरा में ही पर्मिने बसाने की दियोस्ता की जाए। जिसमें मुझे आनंद है कि सभी भूर यान संगेठनों ने सहमती दी है। और नीजोरम और उस्पूरा सरकार में भी सहमती दी। उनको वहाँ पर 40,000 पर 30 फ्रिक का एक आवासी अपलॉप दिया जाएगा। और समझोतर के अनुसार 4,000,000 रुपिय की फिक्स दिपोजिक उनके परिवार के नाम पर की जाएगी। 5,000 रुपिया प्रती माह नकत सहायता दी जाएगी। दो साल तक पूरा रासन हमारत सरकार की और से दिया जाएगा। और मकान बनावे के लिए 1,500,000 रुपिया और उनको दिये जाएगे जिससे वो अपना मकान सनमार के साथ बढ़ा से। जहां तक भूमी का सवाल है। टिपुरा मुठ्यमूंत्री का मैं विशेज निवाद करना चाहता हूँ। उन्होंने वहाँ पर भूमी उपलब्द कराई है। और लगबद 600 करोर उपयकेज आज ए 3,000 लोगों के भारत सरका में एफ्रू करकर उनको एक नया जीवन नई शुरुआत देने का प्रयास की। तेईस सालों से प्रूव और रियान विस्ताफित जो पिकुरा में रहते थें। आज स्री नरेंद्र मोदी के नेथूतों में उनकी ये समस्या का समधान होने चाहता है। बड़ा अनन्द का विस्ताफित है कि नौर्थिस्ट का बहुत जलग मसला बहुत लंबे समय से रहा और पर्मेनेंट सॉलूशन आज इसका दो निकल गया है। इसके बाद मुझे विश्वास है कि दोनों सरकार हैं मुझे रहेगी और भारत सरकार भी हमेशा उनके कल्डयान के लिए जागरूप भी रहेगी और मदद भी दोड़े समय पहले ही त्रिकूरा में NLFTSD एक तो अथ्यारी संगर्ण था सुभी देव बर्मा का इसके 88 अथ्यारी लोगों ने समर्पन किया था लगबग 50 के आसपास ऑटोमेटिक प्रिपन्स भी सरेंडर किये गए थे और 1980 से जोंका एक संगर्ण चल रहा था उसको समाप दिया तो NLFTSD के सरेंडर के बाद ग्रू और रियांग के पर्मेनेंट सॉलुशन आना हूँ मैं मांगा हूँ नौर्टीस के लिए बड़ा कदम है विसेज कर त्युकुरा के लिए पर्मेनेंट सॉलुशन लाना आज दोनों समस्याओं का यहां पर बनताता है और इसके कारण मिजोरम में भी एक प्रकाद में इरिटेशन का भाव था कि कि जो क्रम के ही नाग्रिक पर्मेन स्थाई ने वे बाद मिजोरम में भी काफी अच्छा संदेश जियाए था इसकर त्री सजार से ज्यादा गरूर्याग है उनके लिए आज जिवन की नहीं सुगात होगी तेइस साल तर फटीस साल तर एक प्रकार से जिसको कह सकते अब अन्विये जीवन जीने के लिए वे लोग मजबूर्थे एक कैम के अंदर रहते थे ना वहाँ पर स्वास्था की सुगधाय थी ना किसी प्रकार के धेनेत की विवस्ता थी ना सुपतिने का पाई था ना हेल प्रकार से नौर्थीस्ट की दूस्टी से देखे तो आज ये बहुत पुरानी 25 साल भुदानी समस्था परमनेन समाधार मोदीजी के नेत्रुत में नेकला है ये मैं देश के धुरूमंत्र येनाते स्री पुरा मधान दांगा, स्री विपलकुमारे देर, स्री हमारी विष्वशर्मार, अमारे किरद लाएजा साब हमदे की फिक्वरा के साथी पक्षों के सारय नेतर स्रीमान हैं इचार और प्रूर यान संगत हमों तो सभी सभी काली पोर्ट शदी पदादी काली पोर्ट से बढ़ाई भी देता हूं और शुक कामना इव्यक्त करता हूं कि आज से जोनरी सभी पोर्ट है आपको को दिवन में एक नया सभीरा लेकर आए और आपके भईवारों के लिए आने वाला रास्ता पर सकते हो आप सभी का मन से दन्यवाद करकर मैं मेरी पार समाप करता हूं और फिर से एक बात कि नरेंद्र मोदीजी की और से आप लोगों को विश्वास की जाता हूं कि ये समझोता हूं इसके लोजीकल प्रेंड तक महुंचे और आपको सब के समान भारत के हर नागरी के समान सारी सुनधाय में इसके लिए भारत सरकार कटिबद्ध है आपके मैं साथ कर दो दो एक निवाद पतब एक निवाद नियुकाओ तक पिर बात कि नियुक्त नियुक्त अनियुक्त